नमस्कार आप देख रहे हैं घमासान.com मैं हूँ आपके साथ दिक्षा भानुपियर देश के अंधिम छोर पर तीरों समुद्रों के किनारे इस्थित करन्या कुमारी तमिलनाडू राजी में आता है महत सयोगी है कि दूसरी बार भी उनका चुनावी मुकाबला भाजपा के प्रत्याशी पौन राधाक्रिशन के साथ हो रहा है 2014 के मुकाबले के समय वे राज भाजपा के अध्यक्ष थे और इस बार केंद्री मंत्री बन चुके हैं पिछली बार उन्होंने तमाम संसाधनों के बाद भी वसंत कुमार को सवाल लाग से जादा के अंतर से पराजप किया था वहाँ से भी राधाक्रिशन उन्ही सो निन्यानू में कॉंग्रिस के एंड डैनिस को पराजप कर लोग सबासादस्य बने थे यानि 2008 के चुनाओ में नए परिसीमन के बाद हुए सभी चुनाओ में राधाक्रिशन इस सीड़ से लड़ते रहे एक बार जीते और एक बार हारे हैं तीसरी बार के नतीजे पर सबकी निगाहे हैं जहां तक वसंत कुमार का सवाल है पास साल में उनकी आमतनी 45 प्रतिशत बढ़ गई है मूलता इलेक्ट्रोनिक्स वस्तूँ के शोरूम की श्रंकला चलाने वाले वसंत कुमार के नामांकन पत्र के मताबिक उनके पास 230 करोड से जादा की चल संपत्ती और 182 करोड से कुस अधिक की अचल संपत्तिया है दोनों को भिलाकर ये आकड़ा 412 करोड के पार पहुचता है 2013-14 में आएकर रिटन में उनकी आमदनी करीब करीब 20 करोड रुपे बताई गई थी महीं 2017-18 में ये 46 प्रतिशत की बढ़ोतरी के साथ ही 29 करोड के करीब पहुच गई है फिलाल राज विदासपा के सदस्य वसंत कुमार अपनी पत्नी के साथ वसंत एंड कमपनी मीडिया नेटवर्क क्राइवेट लिमिटेट में भी भागिदार हैं ये कमपनी तमिल सेटलाइट टेलिविजन चैनल वसंत की संचालक है subscribe our channel and press the bell icon for more updates